यशो मती मैया के नंदे लाला ओ महाराज, आप कौन? और आप यहां क्या कर रहे हो? मैया आपका लल्ला अच्छा, लल्ला को देखने आये हूँ अरे तू इतनी देर क्यों कर दी? जब सब आये थे तब क्यों ना आये आप? आपको पहले कभी गोकुल में देखो ना है? कहां से हो आप? और सबसे पहले हो तो अपना नाम बता सक्ची सक्ची बोलो मैं शनी, शनी देव अच्छा, सनी देव मैं चन्डी माता मैं आप? एक तो चोरी-चोरी ज़रोके से जाक रहो थे उपर से सु इमको सनी देव बता रहे हो है? क्या समझते हो? तुम देवता के रूप में स्वांग रचाओगे और मैं तुम्हें सच्ची को देवता मान लोंगी संपूर जगत मझे शनी देव के नाम से जानता है मैया मैं सत्य कह रहा हूँ सत्य कहने वाले ऐसे द्रिस्टी ना चुराते आँखों में आखें डाल के बात करते हैं आपको कैसे समझाओ? मैं चाह कर भी आपके नेत्रों में नहीं देख सकता अपने वक्र द्रिश्टी से श्री हारी के मैया का आहित कैसे कर सकता हूँ मैं? अच्छा! पहचान का छल सिद्ध हो गओ तो मौन हो गए इससे पहले कि नंद महराज को पता चल चलो जाओ यहां से अब पस एक बार अपने लल्ला के दर्शन करा दो मैया फिर चला जाओंगा मैं सत्त कह रहा हूँ कि मैं शनी देव हूँ जदी जे सच बोल रहो होता तो मैं आवस्या इससे लल्ला से मिलवा देती किन्तु जे तो जूट पे जूट बोले जा रहो है अब तो इसे गोकुल का खटा मठा करके ना पिलाओ तो मेरा भी नाम जसोदान महराज जदी आप सच्ची में सनी दे दे फिर तो मैं अपने लल्ला के दर्सन बिल्कुल ना करवाऊंगी किन्तु क्यों महिया भूलगा आपकी ही दृष्टी के कारण महिया पारवती के लल्ला का सीस कटगो था फिर हमारे डमरू धारी बोले बंडारी ने हाथी का सीस लगा के उनके प्राण बचाओ और अच्छे बले अमारे गनेश जी तो जानर बनगाओ वो भगवान है उनके लिए जिससब करना संभव था किन्तु मैं तो साधारन मैया हूं महराज जदी आपने मेरे लल्ला को देख लो और उन्हें आपके वाक्र द्रिष्टी लग गाओ तो ना ना आप ही बताओ ऐसे कैसे देखने दू आपको अपने लल्ला को है सनी देव अब आप छमा करो मुझे मैं अपनी द्रिष्टी केवल छो दिन का है मेरा लल्ला और जिद दिन प्रति दिन के उत्सव से बहुत ठगव है उसे सोने दो महराज लो कर लो बात मैं तो जाग रहा हूं मैया मिलने दो ना शनी देव को मेरा भी बहुत मन है उनके दर्शन करने का चैये राम जी की अउसे धुणगयों से जित्ता बचके रह लल्ला ओता ही अच्छा वैसे तोझे सキची के भी सणी देव होते ना तो भी ना मिलने देती मैं तुझे लल्ला अरे सुांक ज़ूटा हो सकतो है कि न तु संी देव की वक्रद्रश्थी तो सच्ची होती है ना आने तो ये क्या किया मैया कितना दुख हुआ होगा शनी देव को हे नाराइड मैं तो आप ही का सेवक हूँ किवल आपके आदेश पर म्याए करता हूँ और किवल पापियों को दंड देता हूँ जिसका जैसा कर्म उसका वैसा दंड तो फिर सभी मझे क्रूर क्यों समझते हैं क्यों भैभीत होते हैं मेरी चाया तक से देवी, देवता, रिशी, मुनी नर नारी, कंधर्व, यक्ष, किन्नर सभी को आपके दर्शन प्राप्त हुए तो फिर ये स्वभाग्य मुझसे क्यों छीन लिया गया क्यों ये तो न्याय नहीं है ना प्रभू उसकी मुश्कुराहरत इतनी मनोहर थी कि जित्ता भी वड़न करो कम ही पड़ोगो आखे देखी ऐसा आकरसण है कि देखते देखते चार पहर बीत जाएं फिर भी मनना भरेगो सभाब के सुरूप की कितनी प्रशंसा कर रहे थे प्रभू कह रहे थे आपके आखे आपके मुस्कुराहट आपका संपोर्ण रूप सरूप सब कुछ कितना सुन्दर है आपके चेहरे पर दिव्य आभा अद्बुत देज तो आपने मुझे किस दोश का धंड दिया है प्रभू क्यों मुझे अपनी छाया से वंचित रखा है पोक लग रही है लल्ला को हाँ कि ठंड लग रही है बहुत थकान होगा उना लल्ला पीडा तो हो रही है मुझे पर थकान से नहीं शनी देव के कश्ट से कथा रूप की बाल प्रभू के सुनके मन हरशे द्वार गए पर मिलना पाए ये तड़ पे और तर से रोम रोम है पीडा में व्यथित है न्याय पती किस विधी दर्शन करू हरी के ये सोचे देव शनी न्याय के देवता के साथ अन्याय नहीं होगा शनी देव आपको मेरे दर्शन अवश्य मिलेंगे खंडे जोके से नीनना आरी लल्ला को हाँ मैं अभी सारे जरों के बंद कर देती हूँ ठीक है तिर मैया तुझे लोरी गाके सुलाएगी तो बहुत अच्छे से सोईगो मेरा लल्ला अभी आई मैया हाँ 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 अभी आई अभी आई अभी आई अभी आई आई झाल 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 आपके संकेत की प्रतिक्षा है प्रभू एक बार आदेश कर दीचे कि मेरे भागे में आपके शुक दर्शन है ही नहीं मैं चुप चाप यहां से चला चाहूंगा क्या मैं इतना भी योग्य नहीं प्रभू कि आप मुझे संकेत दें संकेत के अभाव में ही संदेश छिपा है आपके धर्शन करने के इक्षा मेरी कभी पूरी नहीं होगी इसका अर्थ है कि मुझे यह हट छोड़कर लौट जाना चाहिए लौट जाना चाहिए प्रभू लौट जाना चाहिए बिना मिले ही जा रहे हैं शनी देव अवशे ही है मेरा प्रम होगा लो कर लो बात दर्शन देने में स्वयम आया हूँ तो आप मेरी पुकार अंसुनी करके जा रहे हैं प्रभू आपके धर्शनों के लिए कितना व्याकुल हूँ मैं सामने कोकिला है लेकिन स्वर मुझे आपका सुनाई दे रहा ऐसा इसलिए शनी देव क्योंकि ये कोकिला मार्ध्यम है मुझे आपसे मिलाने में सहायक है ये कोकिला प्रभू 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 मैं धन्य हो गया संपूर जगत आपके धर्शन लेने आया किन्तु आप मुझे धर्शन देने चले आये प्रभू आपने सच्चे हृदे से स्मरण किया था फिर कैसे ना आता मैं जब भक इश्वर को पूरी सच्चाई से पुकारता है तो उसकी पुकार बड़ी से बड़ी तपस्या से भी बड़ी होती है मेरी दपस्या का फल इतने बड़े वरधान के रूप में मिलेगा इसके कलपना भी नहीं की थी मैंने आपने अपनी तपस्या से इस्थान को पवित्र कर दिया है शनी देव आज से जो भी मुझे हिरिदे में धारण कर यहां आएगा उसे मेरी कृपा अवश्य प्राप्त होगी तो फिर प्रभू मेरा एक अंश यहां सदेयव निवास करेगा इसलिए आज से यह स्थान कोखिलावन के रूप में जाना जाएगा और मेरी वक्र द्रस्टी से प्रभावित होकर जो व्यक्ति यहां पर आकर आपकी भग्ति करेगा वो विनाशकारी प्रभाव से पूरी तरह मुक्त हो जाएगा